सो हेलो गाइस, आज का हमारा टॉपिक है that is modes of execution और Dual Mode Of Operation. ठीक है, मतलब ठीक है, अब इसमें अब Dual Mode Of Operation होता क्या है, ये एक फीचर है Operating System का, मतलब कि हम इसको Operating System में यूज़ करते हैं, जो कह, जो क्या कहता है हमें कि तुम दो Modes ऑफ operation के, ठीक है ना, एक usermode है, kernelmode, kernelmode, उन दोनों के बीच में स्विच करना है, ठीक है ना। वो Dual Mode Operation एक फीचर है Operating System का, जो सिस्टम को कहता है कि तुम दो Modes हैं operation के, उसके बीच में, मतलब कि उसके बीच में कुछ ऐसा काम करो कि वो एग्जीक्यूट, कि तुम्हारा प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो जाए, ठीक है ना। ताकि अब usermode होता क्या है, ठीक है, usermode मान लो फॉर एग्जांपल एक व्हाट्सएप है, व्हाट्सएप सब चलाते ही हैं आजकल, ठीक है ना। उसमें क्या होता है, हम एक जब ग्रुप बनाते हैं, ठीक है ना, बहुत सारे मेंबर्स का ग्रुप बनाते हैं, उसमें क्या होता है, एक एडमिन होता है और बहुत सारे यूजर्स होते हैं, ठीक है ना। क्या होता है, एक एडमिन होता है और बहुत सारे यूजर्स होते हैं, ठीक है। एडमिन का काम क्या होता है, एडमिन क्या करता है कि वो किसी को भी ऐड भी कर सकता है, किसी को एग्जिट भी कर सकता है, ठीक है ना, वो कुछ भी कर सकता है, ठीक है, वो कोई भी रोक टोक लगा सकता है, ठीक, कुछ भी कर सकता है। इसमें अब Dual Mode Operation में हमारा जो यूज़र है, usermode है, वो तो यूज़र है ही है, और जो kernelmode है वो एक एडमिन है, एडमिन की तरह काम करता है, ठीक है ना। अब usermode में होता क्या है, the CPU is restricted to unprivileged instructions. जो CPU है वो CPU पे इसमें रिस्ट्रिक्शन लगी हुई है कि वो अनप्रिविलेज इंस्ट्रक्शंस को नहीं लेगा, ठीक है। The CPU is restricted to unprivileged instructions and a specified area of memory, और जो memory का कुछ स्पेसिफाइड एरिया है वो भी नहीं लेगा, ठीक है ना। और kernelmode में क्या होता है, the CPU can use all instructions, जो CPU है वो सारे इंस्ट्रक्शंस यूज़ करता है और स-, जो सारे एरियाज हैं memory के उनको भी असेस करता है। usermode ना ही इंस्ट्रक्शंस लेता है, ना ही एक स्पेसिफाइड एरिया लेता है memory का। और दूसरी तरफ kernelmode सारे इंस्ट्रक्शंस भी लेता है और सारी memory के एरियाज़ को, memory के सारे एरियाज़ को असेस भी करता है, ठीक है। kernelmode को हम सिस्टम मोड भी बोलते हैं, ठीक है। Operating system code execute is executed when system when responding to system calls, other traps, exceptions and interrupts occur, ठीक है। Operating System का कोड है जो वो तब एग्जीक्यूट करता है, तब रन करता है जब वो system calls को रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है। Operating System का कोड तब रन करता है, तब एग्जीक्यूट करता है जब वो system calls को रिस्पॉन्ड करता है, तब जो बाकी के ट्रैप्स, एक्सेप्शंस और interrupts हैं वो क्या होती हैं, अकर होते हैं, ठीक है। जब एक ट्रैप, इंटरप्ट, इंटरप्ट या ट्रैप अकर होता है, ठीक है, जो CPU है वो ऑटोमेटिकली kernelmode में चला जाता है, ठीक है। पहले क्या होता है, cpu usermode में होता है, ठीक है। जब कोई भी डिस्टर्बेंस या इंटरप्शन या ट्रैप अकर होता है, जो cpu है वो ऑटोमेटिकली kernelmode में स्विच हो जाता है, ठीक है। Operating system code execute in kernelmode, operating system का कोड है जो वो kernelmode में चलता है, ठीक है। दस, दस whenever the operating system gains control of the computer, जब भी operating system कंप्यूटर का कंट्रोल संभालता है, it is in kernelmode, मतलब कि वो kernelmode में है। जब हमें पता, जब हमें पता लगे कि operating system ने कंप्यूटर का कंट्रोल संभाल लिया है, मान लो कि वो kernelmode में है, उसको, उससे तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो, वो kernelmode में आ गया है, ठीक है। जो सिस्टम है वो हमेशा usermode में होता है, ठीक है। Before passing control to a user program, जब भी यूज़र प्रोग्राम से कंट्रोल पास होता है, ठीक है, जब, अ, यूज़र प्रोग्राम से कंट्रोल पास होने से पहले, ठीक है, जो सिस्टम है वो हमेशा usermode में ही रहता है, ठीक है। अब इसको हम डायग्राम से समझेंगे। मैंने क्या समझ पढ़ाया था, ये हमारा एक usermode है, ठीक है, और ये एक हमारा kernelmode है। यूज़र process, ये हमारा यूज़र process में क्या चीज़ें आ गई, यूज़र process एग्जीक्यूट, इसमें यूज़र process को हमने एग्जीक्यूट करना है, फिर हमने क्या करना है, system कॉल्स को रिस्पॉन्ड करना है, ठीक है, फिर system call से रिटर्न होना है, वापस होना है, ठीक है ना। कर्नल में क्या होती है कि सिस्टम कॉल्स एग्जीक्यूट होते हैं, ठीक है ना, प्रोग्राम क्या होता है, एग्जीक्यूट होता है। एट सिस्टम बूट टाइम, जब सिस्टम बूट टाइम में होता है, बूट टाइम में जब सिस्टम रिस्पॉन्ड कर रहा होता है, जो हार्डवेयर है वो स्टार्ट, स्टार्ट कहाँ होता है, kernelmode में, ठीक है ना। Hardware starts in kernelmode, ठीक है। The operating system is then loaded and starts user application in usermode. तब जब, जब वो हार्डवेयर kernelmode में स्टार्ट हो जाता है, जो operating system है फिर लोड होता है, ठीक है, और फिर स्टार्ट करता है यूज़र एप्लीकेशंस को usermode में। जो यूज़र के एप्लीकेशंस हैं इनको usermode में स्टार्ट कर देता है। वेन एवर और ट्रैप्ड अकर, जब भी ट्रैप और इंटरप्ट अकर होता है, ठीक है ना, तब क्या होता है, तो हार्डवेयर है, जो हार्डवेयर है वो usermode से किसमें आ जाता है, kernelmode में, ठीक है ना। ये देखो पहले क्या हुआ, यूज़र एप्लीकेशन स्टार्ट होगी, ठीक है ना, यूज़र process एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर दिया यूज़र ने, ठीक है ना। जब एक ट्रैप अकर हुई, ठीक है ना, देखो जहाँ जब इसने सिस्टम को कॉल किया तब एक ट्रैप क्या होगी, अकर होगी, ठीक है ना। जब ट्रैप अकर होती है, ठीक है, तब क्या होता है कि जो हार्डवेयर है, ठीक है, वो क्या करता है, kernelmode में स्विच कर जाता है। क्या करता है, स्विच, स्विच कर जाता है। That is changes the state of the mode bit to zero, ठीक है। तब क्या होती है, usermode की, usermode की मोड मोड बिट होती है वन के बराबर और kernelmode की kernelmode की मोड बिट होती है ज़ीरो के बराबर, ठीक है ना। तब जो उसकी स्टेट है, देखो जो cpu है जब उसमें ट्रैप इसमें यूज़र process में जब ट्रैप अकर हो गया वो kernelmode में स्विच हो गया, मतलब कि जो जो उसकी चेंज, जो उसकी स्टेट है, ठीक है, मोड की, मोड बिट की, वो चेंज होगी ज़ीरो में, ठीक है। Thus whenever the operating system gains control of the computer in kernelmode, जब operating system, जब operating system गेन करता है कंट्रोल कंप्यूटर का, तब वो kernelmode में होता है, ठीक है। The system always switches to usermode, जो सिस्टम है हमेशा usermode में स्विच करता है, ठीक है, by setting the mode bit to one, जिसकी मोड बिट वो, जिसकी मोड बिट वो सेट कर लेता है वन पे before passing control to a program, control program से पास होने से पहले, ठीक है ना। फिर क्या हुआ, जब ट्रैप अकर हो गया, सिस्टम एग्जीक्यूट हो गया, तो ये दोबारा यूज़र process में क्या हो गया, रिटर्न हो गया। क्या हो गया, रिटर्न हो गया। तब इसकी मोड बिट क्या होगी, इक्वल्स टू वन होगी, ठीक है। क्या हुआ, जो operating system है उसने उसकी जो operating system है जब हार्ड जब बूट टाइम चल रहा था, ठीक है, जो हार्डवेयर है वो kernelmode में स्टार्ट होता है, ठीक है। The hardware starts in kernelmode, ठीक है। The operating system is then loaded, जो हार्डवेयर है वो kernelmode में चला गया, ठीक है ना। फिर क्या हुआ, जो operating system है वो लोड हो गया और, और उसने यूज़र एप्लीकेशंस क्या कर दी, स्टार्ट कर दी। फिर उसने systemcall को रिस्पॉन्ड किया, मतलब कि कॉल किया, ठीक है। जब उसने systemcall को कॉल किया तब उसमें एक ट्रैप अकर हो गया, ठीक है, डिस्टर्बेंस अकर होगी, ठीक है। तब जो उसकी, तब जो usermode, जो usermode की मोड बिट थी वो वन थी, वो उसकी चेंज होगी स्टेट मोड बिट में, मोड बिट ज़ीरो में, ठीक है ना। फिर जब kernelmode में सिस्टम एग्जी-, systemcall एग्जीक्यूट होगी, ठीक है, तब वो दोबारा रिटर्न करेगी यूज़र process में, जिसकी मोड बिट चेंज हो गई, जिसकी चेंज ऑफ स्टेट, जिसकी स्टेट है जो मोड बिट की वो चेंज होगी वन में, ठीक है। बिट ज़ीरो, बिट ज़ीरो रिप्रेजेंट करती है kernelmode और जो बिट वन है वो रिप्रेजेंट करती है usermode, ठीक है। Bit zero represents kernelmode and bit one represents usermode, ठीक है। ये डायग्राम थी usermode से kernelmode में जाने की, ठीक है। Transition from usermode to kernelmode, ठीक है।
ठीक है। When a program error occurs, जब भी किसी भी प्रोग्राम का एरर अकर होता है, जो Operating System है must terminate the program abnormally, वो प्रोग्राम को एबनॉर्मली टर्मिनेट करने लगता है, मीन्स तो एबनॉर्मली कंप्लीट करता है। अब नेक्स्ट क्या आता है हमारे पास कि हमें Dual mode Operating System में Dual मोड की ज़रूरत ही क्या है, ठीक है ना। Dual मोड चल रहा है पर उसकी हमें Operating System में ज़रूरत क्या है। If everything runs in a single mode, जब अगर हर कुछ, हर एक चीज़ अगर सिंगल मोड में रन कर रही हो, we get the program, we get the problem that Microsoft had in earlier versions of Windows. जैसे कि पहले माइक्रोसॉफ्ट को विंडोज़ के और पहले के वर्जन्स में हुई थी वैसे, ठीक है, वैसे हमें एक प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है, जब अगर को, अगर सब कुछ सिंगल मोड में चल रहा हो हमें प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि पहले वर्जन, पहले विंडोज़ के अर्लियर वर्जन में माइक्रोसॉफ्ट को हुई थी। If a process was able to exploit a vulnerability, अगर process एबल है कि वो, वो वल्नरेबिलिटी एक्सप्लॉइट कर पाएगा, the process, that process gained control of the system. जब फिर वो process क्या करता है, अगर process, ठीक है, एबल है वल्नरेबिलिटी को एक्सप्लॉइट करने के लिए, तब जो process है वो सिस्टम का कंट्रोल संभाल लेता है, ठीक है ना, गेन कर लेता है। A trap also known as an exception और अ सिस्टम फॉल्ट। ट्रैप को हम एक एक्सेप्शन भी बोल सकते हैं और एक सिस्टम का फॉल्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है। Is typically caused by an exceptional condition. एक ये एक्सेप्शन जो ट्रैप है वो कॉज्ड कैसे होता है, मतलब कि पैदा कैसे होता है, एक एक्सेप्शनल कंडीशन की वजह से, जैसे कि such as division by zero, जब हम डिवीज़न करते हैं इसको ज़ीरो से, ठीक है ना, किसी भी चीज़ को तुम ज़ीरो से डिवाइड करो तब एक ट्रैप कर हो जाता है, ठीक है ना। एक्सेप्शनल कंडीशन होगी ना, इनवैलिड memory, जब memory वैलिड नहीं होगी, ठीक है, तो हम उसको बार बार करते रहें कि memory हमें दो, memory मतलब और memory है नहीं, तब एक ट्रैप ही अकर होगा, ठीक है। Invalid memory access and so on, और बहुत कुछ चीज़ें हैं। If the process is running in kernelmode, अगर process रन कर रहा है, एग्जीक्यूट करना है kernelmode में, a trap situation like this can cause the entire operating system to crash. जो ट्रैप सिचुएशन है इसकी तरह जो अभी हुई थी वो, वो kernelmode को, ठीक है, जो वो ऑपरेटिंग, वो सारे Operating System को क्रैश कर देती है, ठीक है। If the process is running in kernelmode, अगर process रन कर रहा है kernelmode में, जो ट्रैप सिचुएशन लाइक दिस, जैसे कि ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए division by zero, invalid memory access, जो ऐसी सिचुएशन आ जाए, ठीक है, तब वो ट्रैप है जब वो सारे Operating System को क्रैश कर देता है। When a usermode process encounters a trap situation, जब usermode process है जो वो इन ट्रैप सिचुएशन को एनकाउंटर करता है, only the usermode process crashes, तब सिर्फ usermode ही process क्रैश होएगा, बाकी सिस्टम को कुछ नहीं होगा। अगर, अगर kernel mode में trap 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 situa trap like situation आ जाए, ठीक है, अगर kernelmode में ट्रैप आ जाए, इंटरप्ट आ जाए, तब सारा जो Operating System है वो क्रैश हो जाता है, ठीक है। अगर usermode में क्रैश आ जाता है तब सिर्फ यूज़र usermode का process है जो वही क्रैश होता है, बाकी कुछ नहीं होता, ठीक है, बाकी सिस्टम फिर चलता है। As a result the overhead of switching is acceptable in order to ensure a more stable and secure system. As a result हमें पता लगता है कि, कि ये जो, ये, ये जो सिस्टम है बहुत ज़्यादा स्टे-, स्टेबल और सिक्योर सिस्टम है, ज़्यादा इसमें कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। अब, अब हमारे पास डिफरेंस क्या है kernelmode और kernelmode और usermode का। Usermode में क्या होता है, in which in usermode, uh, application programs are executing and starts. Application के प्रोग्राम्स हैं जो वो एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है, रन करते हैं और चलना स्टार्ट कर देते हैं। और kernelmode में in which the computer enters when assessing hardware resources, इसमें कंप्यूटर तब एंटर होता है जब हार्डवेयर के रिसोर्सेज असेस करना शुरू करते हैं, ठीक है। उसमें क्या था कि जब प्रोग्राम, जिसमें कि प्रोग्राम एप्लीकेशन प्रोग्राम जब एग्जीक्यूट होना जब स्टार्ट करते हैं तब वो चलता है। इसमें क्या होता है, जब हार्डवेयर रिसोर्सेज असेस करते हैं तब कंप्यूटर एंटर होता है। इसको हम स्लेव मोड और usermode को हम स्लेव मोड भी बोलते हैं और रिस्ट्रिक्टेड मोड भी बोलते हैं, और kernelmode को हम सिस्टम मोड, मास्टर मोड और प्रिविलेज मोड भी बोलते हैं, ठीक है। Usermode में क्या होता है कि process को अपनी एक ओन एड्रेस मिलती है, ठीक है, खुद की एक एड्रेस मिलता है, इसको एड्रेस स्पेस मिलता है, ठीक है। और kernelmode में processes gets a single address space, इसमें एड्रेस processes को सिंगल एड्रेस स्पेस ही मिलता है, ठीक है ना। If an interrupt occurs only one process fails, ठीक है, वही मैंने समझाया। अगर usermode में इंटरप्ट अकर हो जाए सिर्फ user process, usermode process ही फेल होता है, सिर्फ वन process फेल होता है। और अगर kernelmode में इंटरप्ट अकर हो जाए तो सारा Operating System फेल हो जाता है, सारा Operating System क्रैश हो जाता है, ठीक है ना, समझ आया, ठीक है। Then the fifth and the last difference is the, in usermode there are restrictions to access kernel programs. इसमें बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस हैं कर्नल प्रोग्राम्स को एक्सेस करने की। Can not access them directly, ये कर्नल ये kernelmode को usermode kernelmode को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता। और kernelmode में क्या होता है, both user programs and kernel programs can access. इस kernelmode में यूज़र प्रोग्राम्स भी एक्सेस करते हैं और कर्नल प्रोग्राम्स को एक्सेस करेंगे ही, ठीक है, क्योंकि वो कर्नल है इसलिए kernelmode में कर्नल process को कर्नल process प्रोग्राम्स को एक्सेस करेंगे करेंगे, वो यूज़र process को, यूज़र प्रोग्राम्स को भी एक्सेस करवा लेते हैं। और जो क-, इन usermode में क्या होता है, वो डायरेक्टली कर्नल, कर्नल प्रोग्राम्स को एक्सेस नहीं कर सकते, उसमें रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। अब हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास Timer Operation, कि Timer Operation क्या होता है। The process of a timer is to interrupt the CPU after specific period of time.
जब टाइमर का प्रोसेस ये है, वो cpu को इंटरप्ट करता है, मीन्स ट्रैप करता है कुछ एक स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम के बाद, ठीक है। आफ्टर स्पेसिफिक कुछ टाइम के बाद, ठीक है, जो टाइमर है वो cpu को इंटरप्ट करना शुरू कर देता है। इस specific this specific period of time is set by the operating system. ये जो स्पेसिफिक पीरियड है टाइम का, वो Operating System ने टाइम, वो Operating System ने सेट किया है। And the timers value may vary from 1 milliseconds to 1 second. और जो टाइमर की वो जो स्पेसिफिक पीरियड है टाइम का, उस टाइमर की वैल्यू है वो वेरी करती है 1 मिली सेकेंड से 1 second तक, ठीक है। जो Operating System है वो सेट करता है काउंटर। अगर काउंटर 0 पे रीच कर जाए, ठीक है ना, तब क्या होता है, इंटरप्ट अकर, ठीक है। जो Operating System है, ठीक है, वो काउंटर सेट करता है, ठीक है ना। और जो टाइमर का काम क्या है, टाइमर क्या करता है, कुछ एक स्पेसिफिक पीरियड है 1 मिली सेकेंड से 1 second तक, ये तक का ये टाइम है, स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम है ये। इसके बाद क्या करता है, टाइमर है जो वो इंटरप्ट करता है cpu को। अगर काउंटर रीच ज़ीरो पे रीच करता है तो क्या, ज़ीरो पे रीच कर जाए तो क्या होता है, that then interrupt occurs, ठीक है। ये था हमारा कि Dual Mode Operation क्या होता है और कितने टाइप्स का होता है, ठीक है। ज़रूरत क्या है Dual Mode Operation की, ठीक है। उसकी जो टाइप्स हैं usermode और kernelmode, वो क्या होती हैं, ठीक है, कैसे हम उसको यूज़ करते हैं, ठीक है, और क्या डिफरेंस उन दोनों के बीच में, कैसे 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 वो सिमिलर हैं, कैसे वो डिफ-, डिफरेंट एक दूसरे से, ठीक है। सो आज के लिए thank you.